नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का inventor 4545 चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक solar inverter बनाएंगे दोस्तों, और और इसी वीडियो में हम एक 80 वाट के solar pannel को हम giveaway करेंगे जब हमारे चैनल पे 10,000 सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे तब। और, और इसीलिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हमारे अभी सब्सक्राइबर 1000 भी नहीं हुए हैं, दो सौ सैंतीस सब्सक्राइबर हुए हैं। ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो ये कि मशीन है, ये चार्ज कंट्रोलर है जो कि solar pannel के साथ में मिलती है। अगर आपको आपके पास नहीं है तो ये solar pannel की दुकान पे जा कर के वहाँ से आप इसको ख़रीद लीजिए, कि उससे बोल दीजिएगा कि मुझे एक चार्ज कंट्रोलर दे दीजिए, ठीक है। और उसको लाने के बाद में इसको ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। इसमें से ये प्लेट निकाल लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद में फिर ये UPS है computer का, जो computer को आधे घंटे चलाने के लिए यूज़ करते हैं, लाइट जाने के बाद में जो इंपॉर्टेंट डेटा होता है उसको सेव करने के लिए यूज़ करते हैं ये, ठीक है। अब मैं इसको ओपन कर लूँगा और इसमें से ये बैटरी निकलती है जो कि सात एम्पियर की होती है, ठीक है। अब आप अगर ये बैटरी यूज़ करते हैं तो बैकअप बहुत कम देगा। आप इसकी जगह बारह वोल्ट की एक बड़ी बैटरी यूज़ करें जो कि तीन से चार हज़ार की आती है और वो गाड़ियों में यूज़ होती है, ठीक है। और उसको अगर यूज़ करेंगे तो आपका जो सीलिंग फ़ैन है वो भी चल जाएगा और ज़्यादा देर तक चलेगा, ठीक है, ठीक है। और उस चार्ज कंट्रोलर को मैंने निकाल करके उसमें दो वायर solar के और दो वायर मैंने बैटरी से कनेक्ट करने के लिए उनको मैं चिमटी से कनेक्ट कर लिया, ठीक है। और उसके बाद में जो UPS का जो बैटरी की जो जो प्लस माइनस होता है, UPS UPS में जो बैटरी कनेक्ट होती है वो मैं जो चार्ज कंट्रोलर है उसके प्लस माइनस पे इसको कनेक्ट कर दूंगा, ठीक है। और solar के इनपुट पैनल को मैं दो तार इस तरह से निकाल लिया, ठीक है। और ये हमारे बैटरी में कनेक्ट हुआ जिस दिन में चिमटी लगी हुई है, ठीक है। और जो और उसी चिमटी वाले वायर में मैं UPS के प्लस माइनस वायर को कनेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब मैं बैटरी को इन चिमटी की हेल्प से मैं कनेक्ट कर दूंगा, ठीक है, ठीक है। मैं इस तरह से मैंने कुछ कनेक्ट कर लिया है, ठीक है। और हमारा UPS ये अब, अब मैं ऑन करूँगा तो ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब इसके दो वायर हैं, मैं इन दो वायर वायर को solar pannel के प्लस वाले को मैं प्लस से और माइनस वाले को मैं माइनस से कनेक्ट कर दूंगा। यहाँ से मेरा solar pannel का इनपुट वो जो चार्ज कंट्रोलर है उसमें जाएगा, ठीक है। और वो हमारा चार्ज को कंट्रोल करके बैटरी को हम हमारी चार्ज करेगा, ठीक है। और इसकी खासियत ये है कि हम इसको लाइट से भी चार्ज कर सकते हैं और उसके बाद में हम इसको solar से भी चार्ज कर सकते हैं। solar से हमारी ये प्लेट चार्ज करेगी जो चार्ज कंट्रोलर है, और लाइट से हम उसका UPS का प्लग हम इन ए, उसमें एसी सप्लाई में इन कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारी बैटरी एसी सप्लाई से चार्ज होने लगेगी, ठीक है। और ये सबसे ख़ास बात इसकी ये है कि ये 350 वाट का होता है, ऐसे कुछ 350 से 60 वाट का है, ठीक है। इससे आप सीलिंग फ़ैन चार पाँच सीलिंग फ़ैन चला सकते हैं, चार चार पाँच चला सकते हैं आराम से, क्योंकि वो पचास से साठ वाट का होता है, तो आप इजीली चार से पाँच फ़ैन चला सकते हैं सीलिंग वाले और आपकी पूरी घर की लाइट कंट्रोल कर देगा। बस ये बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं चला पाएगा, जैसे कि फ्रिज है और एसी है, ये सब नहीं चलाएगा। बस आपकी लाइट, टीवी और फ़ैन ये सब चला देगा। यहाँ तक कि ये भराटा चलाएगा, जागृति का जो भराटा आता है, ठीक है, वो मैं लास्ट में चला के दिखाऊँगा, आप वीडियो में एंड तक बने रहें। ये मैं इनको मैं सोल्डरिंग आयरन की हेल्प से मैं इन तार को अच्छे से सोल्ड कर दूँगा ताकि हमारे दोबारा से छूटे ना। और मैं इन पर टेप लगा दूँगा ताकि अंदर शॉर्ट सर्किट ना हो। आप भी लगा दीजिए और इसमें सावधानी से लगाइएगा ताकि अंदर शॉर्ट सर्किट ना हो। और ये करने के बाद आपका UPS ख़राब नहीं होगा। आप इसको एसी सप्लाई में लगा करके उसके बाद में आप इसको कंप्यूटर एज ए कंप्यूटर में भी इसको यूज़ कर सकते हैं, उसी तरह से वर्क करेगा ये। और मैं इस चार्ज कंट्रोलर की जो प्लेट है मैं इसको ग्लू स्टिक ग्लू गन से मैं इसको चिपका दूंगा ताकि ये छूटे ना उसमें से। अच्छे से मैं इसको चिपका दूंगा। गाइज़ ये solar pannel मेरा 80 वाट का है और ये मेरा कोई सुकाम कंपनी का है। ये एक पहले आती थी सुकाम कंपनी, अब पता नहीं आती है नहीं आती है। अब solar pannel देती है, बनाती है या नहीं बनाती है। ठीक है, ये हमारा रेडी हो गया। अब मैं इस पूरी सर्किट को मैं इसके अंदर डाल करके और इसके वायर में बाहर निकाल लूँगा और मैं इसको उसी तरह से मैं इसको क्लोज़ कर दूँगा जिस तरह से था ये। ठीक है, अब मैं इसमें चार पेज लगते हैं, चार लगा दूंगा मैं। और इसको अच्छे से टाइट कर लेना ताकि ये दोबारा ओपन ना हो, खुल ना जाए। चारों पेच आप लगा लीजिएगा, मेरा एक ख़राब है तो मैं तीन ही लगाऊंगा। ये देखिए मैंने इसको टाइट कर लिया है। अब मैं दो बैटरी को कनेक्ट करने के बाद में मैं ये जिसका पावर केबल है मैं इसको बांध दूँगा क्योंकि इसका कोई काम है नहीं यहाँ पे। ठीक है, अब मैं इसको solar से तो कनेक्ट ही है मेरा, ठीक है, और उसके बाद बैटरी से भी कनेक्ट है। ठीक है, और इसके बाद में मैं अब इसका वोल्टेज चेक करूँगा कि ये आउटपुट कितना आ रहा है, वोल्ट कितने वोल्ट आउटपुट है। ये तकरीबन वही सिक्सटीन वोल्ट के आसपास है। अब ये जागृति का solar वो सॉरी फ़ैन है, एसी फ़ैन, मैं इसको चला के दिखाऊंगा। ये बहुत ज़्यादा बत्ती कंज्यूम करता है लेकिन फिर भी चल जाएगा इससे।
अगर आपके पास कुछ ज़्यादा पैनल है तो आप कितना 200 वाट का 250 वाट का भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा वर्क करेगा। लेकिन आपको बैटरी बड़ी लगानी होगी थोड़ा, ये बैटरी वर्क नहीं करेगी, ये बैटरी बहुत ज़्यादा देर तक नहीं चला पाएगी, इससे आपकी लाइट वाइट कंट्रोल हो जाएगी बस। ठीक है, देखिए प्लग यहाँ पे पड़ा हुआ है और कोई भी बाहर से वायर नहीं आया हुआ है और हमारा फ़ैन चल रहा है। आप इसकी आवाज़ भी सुन पा रहे होंगे, ये देखिए चल रहा है। मैं इसके पैनल के पीछे से भी दिखा दूंगा, पीछे भी बस इसके आउटपुट वायर निकले हुए हैं बस, और कहीं से कोई वायर नहीं आया हुआ।